नमस्कार दोस्तों मेरे चानल में आपका फिरस एक बार स्वागत है और दोस्तों अगर अगर आपके पास रेल्मी 3 या फिर रेल्मी 3i का डियोस है तो दोस्तों आपके लिए बहुत ही बड़ी गुड नूज है क्योंकि इसी महीने का मतलगे नौंबर के अपर ओटी अपडे आपके पास रेल्मी का किसी भी डिवाइस इस वीडियो को सबस्क्राइब करें इस घंटी के आइकन को दबाएं और सलेक्ट करें हमारी सभी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो दोस्ता अगर आपके पास रेल्मी 3 एंडर रेल्मी 3 का डियोस है तो दोस्ता आपके लिए बहुत ही बड़ी गुड नूज है क्योंकि दोस्ता फाइनली नौंबर महीने का ओटी अपडेट रेल्मी 3 दूनों डिवाइस में आपर रिसिव होना स्टार्ट हो चुका है सबसे पहले कुछ हुं आप जाने को बढ़नीर इस लिए पासनी मासर हो चुका है और दोस्ता इसा अफ सरी पेचल आपको बहुत सारी जाने को की लिए पैच्छ पैच लोग देखने को मल चुका है और आप जाकर देशक्तिया रेलमी कम्यूटी पर और यह जाने को पोस्ट भी देशकते कि नौंबर के जो ऊटी आपडेट है रेलमी 3 एंड रेलमी 3 यह दोनों डिवस के अपडेट मिलना स्टाट हो चुका है जो कि नौंबर मैने का ओटी अपडेट है और इस अपडेट के बाद आपको बहुत सारी चेंजलों फीचर्स देखने को मिल चुका है जैसे कि लेटेस्ट एंड्रोय स्कुर्टी पैचलों चुका है और जैसे कि रे लॉक्टाउन मतलब की सेकुरिटी लॉक्टाफ्टर प्रेसिंग लॉंप्रेज बटन तो दोस्के पर प्शुब्टाइब प्र प्रेस करना है और लॉंप्र करने बाद ऊपर की तरफ से देखने को मिल चुका है इसके पहले आपको सिर्फ अपसरी दोई फीचर मिलते था ह लेकिन चलो कोई बात नहीं आपको कम से कम चार्जिंग अनिमेशन तो फानिल दोसो रेल्मी 3 और रेल्मी 3 दोनों डियोस के अंदर आपको एक चार्जिंग अनिमिशन देखने को मिल चुका जूड़ सा आपको टिपिकल टाइप का लगता है लेकिन चलो कोई बात नहीं आपको कम से कम चार्जिंग अनिमिशन तो देखने को मिल चुका है रेल्मी 3 और रेल्मी 3 दोनों डियोस के अंदर और फीचर में देखने को और भी कुछ शांदर फीचर इसे डियोस के अंदर देखने को मिलने वाल हो जो कि आपको में सारक सारी फीचर भी बताने वारा हो जैसे की बीटा हो इसके सारक सारी फीचर सापको रेल्मी लैब के अंदर प्रोएट किये जाते हैं तो इस डार्क मोड के इनेवल करने के लागतो जाना है रेल्मी लैब के अंदर आपको सिंपली इनेवल करना है और दोस अपको नीच ओफ्शन देखने को मल जागा डार्क मोड फार फार्ट पार्ट अप्लिकेशन मौजूद है उन सारी सारी थर्ड पाट अपले के चुकिए आपर डार्क मोड भी एनेबल कर सकते हैं और दोस्ता फिलाइक के लिए जो डार्क मोड का फीचर्स आपके यह पर टेस्टिंग के रूप में प्रोड किया है मतलब यह आपर रेल्मी लैब के अंदर प्रोड किया है और ओफिशिल जो अप्डेट है आपको यह पर एंडरोड 10 मतलब के अफिचल है आपको कलर 7 अपडेट के बाद आपको ओफिशिल डिस्प्ले का अंदर जो फीचर देखने को मल जागा उसका बतर पात करेंगे नेश्ट है चेंज़ंड फीचर साथ जो क्या रड़ हो चुका है गूगल का डिजिटल वैल्विंक का फीचर स।ं inse고 यह पर अब और था चुका है गूगल का डिजिटल वैल्विंक का फीचर और दोस्व एक ऐसा फीचर से के साथ कितना टाम स्प्राइब करते हैं तो उसका मतुस्का बात करेंगे तो सब्सक्रा अधर पोड़िटै तो पीचर 1 गेशिक आनदर आपको यूझा अप्रमीच्गयों Talk पारम फिर। स्क्रीन के जाद तो स्टेटेस बार के अंदर को बैटरी उस इंटरफेस का फेची तरी से अपर उप्टिमाइस किया गया है बात करेंगे दोस्तों नेक्ट चिंगल फीचर से जो किया रड़ हो चुका है अड़ेड अप्डेट डॉट्स नोटिफिकेशन पैनल एक ऐसा पर अप्डेटर का शॉटकर मिलता है अप्डेट जेकरने के लिए उसी तरह सबको नोटिफिकेशन पैनल में अप्डेट का शॉटकर भी देखने को मिल चुका है रिल्मी की दिए अंदर उसका बात करेंगे नेक्ट चैनल फीचर के बारे में जो कि आपको एड़ हो चुक लाइब फीचर के लिए अरग्षाय को चुका है जीतने सारी अप्लिकेशन को बुच को चुका है और फीचर में दोस्तों और भी कुछ यह पर शांदार अप्लीकेशन होने वाले फिचर के लिए इसका बात करेंगे नेक्टे जो की का बात करेंगे नेक्स को मतलब की एडडिट एंड क्लॉक हो चुक्रीन में जो कि wijčे ड़ेट्स में देब्ट सकते ऐं उसके बाद सकते हैं तो स्के बात करेंगे गिए पार प्सक्ते ह 무엇 स्वाव्ट से उसलिकेक स्वाइब के घुल जब कहरें हो किस्टम आजेबल की फीचर देखने को मिल जाते हैं जैसे कि कुछ एप्लिकेशन के शौटकर्स आड़ करना है तो एप्लिकेशन के शौटकर्स भी एड़ कर सकते हैं यह फिर जो भी यूटिलिटी है सारे सारे जो ईटिलिटी इस अपको ज्यादा यहां पर टाइम वेस्ट क ले गए जैसे की नॉटिफिकेशन पैनल में आपको एक लेट इस्ट एन रिडिजान नॉटिफिकेशन पैनल मतलब की नौटिफिकेशन सेंटर मिल जाता है जो कि अल्बोज़ सभी दिवस्ट को देखरी को मिल चुक्छा है बस रेलमी त्री और रिलमी ठ्रीश बाकि था तो फानल दोसर रिल्मी 3 और रिल्मी 3 दोनों डिवस के अंदर को नोटिफिकेशन पैनल भी चेंजिस किया गया है। दोसरो ईए के अंदर और और बी कुछ शांदर feature आड़ हो चुक है जैसरी कि दे सकते हैं। स्विच कर सकते हैं नोटिफिकेशन पैनल नहीं तो बार-बार आपको सेटी में जाने की जोरत नहीं पड़ेगी आप आसने से पर डाटा स्विच कर सकते हैं या पिर सिम टू उसके बाद और भी कुछ चोटे-मोटे फीचर से मतलब की चोटे-मोटे चेंजर से जैसे की दे स सकते हैं रिमोटे रिमांडर आट करेंगे वश्कुन देखने को मलता है उसके बदर बात करेंगे निक्षटे लोफीचर से जो क्या रड़ हो चुका है स्वाइब डौन करेंगा अपको ग्लोबल सर्च को अप्शन देखने को मल्जागा प्वोन्ती के फॉन के ऊसको सेडि यूटूब या पर online चीज़ को या पर सर्च कर सकते हैं और दोस्तों बात करेंगे उसके बाद launcher की मतलब भी app drawer की तो दोस्तों app drawer में हलकस आपको changes किया गा है और ज़्यादा कुछ यह पर optimization किया नहीं लेकिन आपको यह पर home screen ने उसके बाद जो सारे functions से अपके compressive design देखने को मिल चुका इस अपड़िट को install करने के बाद और दोस्तों अगर आपके पास realme के बहुत सारे डियोस है तो आपके लिए बहुत ही बड़ी good news है क्योंकि दोस्तों रियल्मी की तरफ से बहुत ही जलजी सभी डियोस के अंदर colorway 7 update देखने को मिलने वा था तो दोस्तों मेरे पसंद है तो लाइक करो शेर करो अपने दोस्तों के साथ और फिर मिलेंगे कुछ ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक लिए थैंक्यू बबाए टेक केर